उत्तर प्रदेश में शिक्षा निदेशक के द्वारा सभी जिला विद्यालय निरीक्षक को दिनांक 18 सितंबर 2022 को उत्तर प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में लिपिक श्रेणी पदों पर चयन के संदर्भ में ये लेटर जारी किया गया है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पहले जो समय सारणी डिसाइड की गई थी वो समय बीत चुका था, जिसकी वजह से फिर से इसमें एक बार समय सारणी में महत्वपूर्ण चेंजेस किए गए हैं। ये जो क्लर्क्स की भर्ती है ये सरकारी क्लर्क होंगे। ये एडेड स्कूल कहने का मतलब कि अर्ध सरकारी स्कूल जो होते हैं उसमें जो कर्मचारी होते हैं वो सरकारी कर्मचारी होते हैं, चाहे वहाँ के टीचर की बात करें, जैसे कि अभी जूनियर एडेड हाई स्कूल में आप देख रहे थे, वो भी अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर एडेड स्कूल हैं जिनका मैनेजमेंट प्राइवेट होता है, लेकिन जो टीचर्स होते हैं और जो कर्मचारी होते हैं वो सरकारी होते हैं, उनको सैलरी जो है वो सरकार इशू करती है। तो उन्हीं में ये क्लर्क की भर्ती होने जा रही है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें चयन का प्रक्रिया निर्धारण के संदर्भ में फिर से ये आदेश जारी किया गया है। आप स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर अगर बात करें तो पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है और क्या कुछ होगा इसके बारे में बातें कही गई हैं। आप देखिए, देखिए यहाँ से पूरा समय सारणी है। सबसे पहले 18 सितंबर 2022 तक जो निदेशालय द्वारा है जनपदों को निर्देश प्रेषित कर दिया जाएगा। तो 18 सितंबर को ही ये लेटर जारी किया गया था। या, यहाँ तक क्लियर। 24 सितंबर 2022 तक संस्थान के प्रबंधक प्रधानाचार्य द्वारा जिला विद्यालय निरीक्षक को प्रस्ताव भेजा जाएगा। यानी कि सबसे बड़ी जो कमी है इस भर्ती की, ये ऑफलाइन प्रोसेस होने वाला है। इतना बड़े स्तर पर ये भर्ती हो रहा है और ग्रुप सी की जो क्लर्क्स की भर्ती है, एक बहुत लंबे अरसे के बाद ये भर्ती आ रही है। आज हम लोग डिजिटलाइजेशन की बात करते हैं और उस दौर में आकर के आप अगर ऑफलाइन आवेदन ले रहे हैं और इतना कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस बना रहे हैं तो निश्चित तौर पर इसमें धांधली के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। बिहार में, उत्तर प्रदेश से सटे बिहार में जो छठवें चरण की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया हुई थी वो भी ऑफलाइन प्रक्रिया के माध्यम से हुई थी, उसमें इतना ज़्यादा धांधली देखने को मिला था। तो जब हमारे पास बेहतर विकल्प है कि ऑनलाइन माध्यम से हम आवेदन लें तो सभी चीज़ें इसमें पारदर्शी रहती हैं। हालांकि इसमें भी संभावनाएं रहती हैं, लेकिन उतने स्तर तक धांधली होने की संभावना नहीं रहती है जितना कि ऑफलाइन माध्यम में होगा। तो ये सभी चीज़ें थोड़ा निगेटिव हैं। निश्चित तौर पर सरकार को एक बार फिर से विचार करना चाहिए, ऑनलाइन प्रोसेस करना चाहिए। चलिए फिर भी जैसा भी है आगे देखते हैं। 24 सितंबर 2022 तक यहाँ पर सभी जो प्रबंधक होंगे और प्रधानाचार्य होंगे वो जिला विद्यालय निरीक्षक को प्रस्ताव भेजेंगे। इसके संदर्भ में 26 सितंबर 2022 तक जो जिला विद्यालय निरीक्षक के द्वारा पदों की पुष्टि कर ली जाएगी और इसके संदर्भ में आप देख पा रहे होंगे उत्तर प्रदेश शासन को जो शिक्षा निदेशक हैं उनके पास ये प्रस्ताव भेज दिया जाएगा। जैसे कि कहने का मतलब कि एक जिले में अलग-अलग प्राइवेट स्कूल जो होंगे, एडेड स्कूल जो अर्ध सरकारी हैं, उनके प्रिंसिपल के द्वारा या मैनेजमेंट के द्वारा ये जिला विद्यालय निरीक्षक को हर विद्यालय में एक जो DIOS होता है उसके पास रिपोर्ट भेजेंगे कि हमारे पास क्लर्क्स के इतने पोस्ट खाली हैं। वो जो DIOS होगा वो सब डेटा जो है वो शिक्षा निदेशक को भेज देगा, यानी हर जिले से डेटा आ गया शिक्षा निदेशक के पास। ये कब तक प्रोसेस हो जाएगा? ये 26 सितंबर 2022 तक हो जाएगा। उसके बाद से 30 सितंबर 2022 तक जो शिक्षा निदेशक है, ठीक है, इनके द्वारा जनपदों से प्राप्त प्रस्तावों का नियमानुसार परीक्षण करने के उपरांत अनुमति हेतु कार्रवाई दी जाएगी। यानी कि जो सब रिपोर्ट आ जाएगा उसके बाद से इसका निरीक्षण किया जाएगा जो शिक्षा निदेशक हैं उनके द्वारा, उसके बाद से इसको अप्रूव किया जाएगा और अनुमति दी जाएगी कि अब आप भर्ती प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। उसके बाद से देखिए 3 अक्टूबर 2022 तक शिक्षा निदेशक से अनुमति प्राप्त होने के उपरांत जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा प्रबंध तंत्र को लिपिक पद भरने हेतु विज्ञापन की अनुमति प्रदान की जाएगी। मतलब कि एक बार देखिए सबसे निचले स्तर से प्रोसेस उठा था सबसे ऊपर स्तर तक, अब ऊपर स्तर से फिर प्रोसेस नीचे स्तर तक आ रहा है। कितना कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया आप इसको समझिए कि जब शिक्षा निदेशक अनुमति दे देगा सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को, उसके बाद से जिला विद्यालय निरीक्षक फिर से अनुमति देंगे कॉलेज मैनेजमेंट को कि अब आप इसकी वैकेंसी का विज्ञापन निकाल सकते हैं। ठीक है, ये कब किया जाएगा? ये 3 अक्टूबर 2022 तक कर लिया जाएगा। उसके बाद से देखिए 6 अक्टूबर 2022 तक क्या होगा कि नियुक्ति प्राधिकरण प्रबंध तंत्र द्वारा जो विनिमय विनियम 101 के खंड 3 के अनुसार माध्यमिक शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर एवं जनपद सर्वाधिक प्रसार वाले जिला सूचना अधिकारी द्वारा दी गई सूची के प्रथम 5 में से कम से कम 2 राज्य स्तरीय समाचार पत्रों में विद्यालयवार आरक्षण पदों की विज्ञापन प्रकाशित करना सुनिश्चित किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन पत्र भरने हेतु कम से कम 21 दिन का समय दिया जाएगा। यानी कि जो विज्ञापन निकालेंगे वो स्कूल मैनेजमेंट अपने स्तर पर निकालेगा। सोच लीजिए स्कूल वाइज अलग अलग वैकेंसीज निकालने की बात हो रही है। ये 6 अक्टूबर 2022 तक ये प्रोसेस किया जाएगा। उसके बाद से 27 अक्टूबर 2022 को अभ्यर्थियों द्वारा अपना आवेदन रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से संस्था के प्रबंधक को प्रेषित करने के साथ ही उसकी छाया प्रति जिला विद्यालय निरीक्षक को ईमेल आईडी पर प्रेषित करना होगा। इतना कॉम्प्लिकेटेड बनाने की जरूरत क्या थी? आप स्कूल मैनेजमेंट को अपना ऑफलाइन फॉर्म भेजेंगे, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से, और जो ऑफलाइन फॉर्म आप भेज रहे हैं उसका एक तरीके से जो छाया प्रति होगा, जो प्रिंट आउट होगा, एक तरीके से आप फोटोकॉपी जिसे बोलते हैं छाया प्रति, वो जिला विद्यालय निरीक्षक को आप ईमेल करेंगे, मतलब कि उसका इमेज लेकर के उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके आप ईमेल आईडी पर प्रेषित करेंगे। यहाँ तक क्लियर। आगे देखिए, संस्थान प्रबंधक द्वारा प्राप्त आवेदन आवेदन प्राप्त पत्रों को अभ्यर्थी द्वारा पेट में प्राप्तांक परसेंटाइल के स्कोर पर आधार पर मेरिट सूची तैयार किया जाना, ये 6 नवंबर 2022 तक होगा। यानी कि जो स्कूल मैनेजमेंट है वो अपने स्तर पर अलग अलग मेरिट तैयार करेगा, क्योंकि इसमें पीईटी अनिवार्य है, मतलब कि पेट अगर आप क्वालिफाई हैं तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। तो पेट के परसेंटाइल के स्कोर के आधार पर मेरिट सूची तैयार की जाएगी 6 नवंबर 2022 तक, और ये स्कूल वाइज अलग अलग हो रहा होगा, ठीक है। उसके बाद से 22 नवंबर 2022 तक देखिए मेरिट के आधार पर एक पद के सापेक्ष 10 आवेदकों को कंप्यूटर पर टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है।
और इसके लिए अलग से शासनादेश जारी किया जाएगा। 22 अक्टूबर 2022 तक ये प्रक्रिया की जाएगी। उसके बाद से चार बाईस नवंबर तक, माफ़ कीजिएगा, उसके बाद से 4 दिसंबर 2022 तक कंप्यूटर टंकर परीक्षा क्वालिफाई करने वाले अभ्यर्थियों की पेट में प्राप्त परसेंटाइल स्कोर के आधार पर मेरिट सूची बनाना और विज्ञापित पदों के सापेक्ष तीन गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार हेतु निमंत्रित करना। यानी कि अब आपकी टाइपिंग टेस्ट हो जाएगी, टाइपिंग क्वालिफाइंग नेचर का ही सिर्फ होगा। उसके बाद से जो पेट का परसेंटाइल है उसके आधार पर फाइनल मेरिट बनाई जाएगी और जितने भी सीट होंगे उसके सापेक्ष तीन गुना अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। जब इंटरव्यू ग्रुप सी जैसी भर्तियों में खत्म कर दिया गया तो फिर इंटरव्यू रखने का प्रावधान क्या है? एक तो प्रोसेस आपने ऑफलाइन रखा है, ऊपर से इतना कॉम्प्लिकेटेड कर रखा है, ऊपर से आप इंटरव्यू ले रहे हैं जो कि पहले ही खत्म कर दिया गया था। तो ये सब चीज़ें निश्चित तौर पर प्रोसेस को बहुत जटिल बना रही हैं और इसमें धांधली के बहुत ज़्यादा संभावनाएं बढ़ जाएंगी, क्योंकि जो स्कूल मैनेजमेंट है वो बोल देंगे कि हमारे पास इतने ही परसेंटाइल वाले अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। उनके पास क्या रिकॉर्ड है कि जब ऑफ, ऑफ, आप ऑफलाइन रूप से आवेदन कर रहे हैं तो वो जिसको भी चयन करना चाहेंगे उसी को चयन कर लेंगे, उसी का दिखा देंगे कि हाँ हमारे पास इतने ही एप्लीकेशन आए थे। आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं रहेगा, क्योंकि ऑनलाइन कुछ डेटा थोड़ी हो रहा है कि जो कोई भी बंदा कहीं से भी देख सकता है। तो बहुत ज़्यादा धांधली के चांसेस रहेंगे। ठीक है, चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद से देखिए दस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक गठित चयन समिति द्वारा अभ्यर्थियों का 20 अंक का साक्षात्कार यानी इंटरव्यू होगा 10 दिसंबर 2022 तक। उसके बाद से 17 दिसंबर 2022 तक चयन समिति द्वारा अभ्यर्थियों के पेट परीक्षा तथा साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के योग के आधार पर मेरिट सूची बनाई जाएगी। यानी जो फाइनल मेरिट बनेगा वो आपके पेट के मार्क्स और इंटरव्यू में मार्क्स के योग के आधार पर बनने वाला है और जो टाइपिंग हो रही है वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है। उसके बाद से देखिए 24 दिसंबर 2022 तक प्रबंधक द्वारा चयन समिति से प्राप्त चयनित सूची समस्त अभिलेख सहित जिला विद्यालय निरीक्षक को भेजा जाएगा। यानी कि अब स्कूल मैनेजमेंट ने फाइनल मेरिट लिस्ट बना करके अभ्यर्थियों को चयन कर लिया और ये चयनित जो अभ्यर्थी हैं इनका सभी अभिलेख जो है वो जिला विद्यालय निरीक्षक यानी DIOS को फिर से भेजा जाएगा 24 दिसंबर 2022 तक। उसके बाद से 1 जनवरी 2023 को जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा कार्य वृत्ति तैयार करा करके अभिलेखों का सम, सम्यक परीक्षण करते हुए अपने अभिमत सहित प्रस्ताव मंडलीय समिति के समक्ष प्रस्तुत करेगा। ठीक है, यानी कि इसे अप्रूव करने के बाद से वो मंडल स्तर पर इसे भेज देगा। उसके बाद से 8 जनवरी 2023 तक मंडलीय समिति द्वारा नियमों के आलोक एवं अभिलेखों के सम्यक परीक्षा परीक्षण के उपरांत वित्तीय अनुमत्या निर्गत करना। ठीक है, ये 8 जनवरी 2023 तक हो जाएगा। उसके बाद से 16 जनवरी 2023 को नियुक्ति प्राधिकारी प्रबंधक द्वारा नियुक्ति पत्र निर्गत करना, यानी स्कूल मैनेजमेंट के द्वारा या फिर नियुक्ति प्राधिकारी जो होगा उसके द्वारा आपको अलॉटमेंट लेटर या यूं कहें कि अपॉइंटमेंट लेटर आपको इशू कर दिया जाएगा। तो 16 जनवरी 2023 महत्वपूर्ण तिथि है जिस दिन आपको आपका चयन के बाद से नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। निश्चित तौर पर ये बहुत साल बाद ये वैकेंसी जा रही है, लेकिन इसमें थोड़ा संशोधन करने की आवश्यकता है। अभी भी समय है, सरकार को एक बार विचार जरूर करना चाहिए कि आज हम लोग इक्कीसवीं सदी में जी रहे हैं और ऑफलाइन प्रोसेस क्यों अपनाया जा रहा है, इसमें धांधली के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। आपको आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा।
और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।